Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि कल थर्सडे को एक्सपायरी है, फर्स्ट वीक की एक्सपायरी है जून की। सो हमें किस तरीके से ट्रेड लेकर चलना है। मार्केट पे जिस तरीके से हम लोगों ने मैंने बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर एक अनसर्टेनिटी देखी थी, वहां पर मैंने आप लोगों को कल कोई ट्रेड नहीं दिया था, मैंने आप लोगों को कम्युनिटी पोस्ट पे बता दिया होगा। आज जब मार्केट खुली तो मैंने सोचा था कि मैं आप लोगों को कुछ बढ़िया ट्रेड्स दूंगा बिकॉज मार्केट एक अच्छी अप मूव या डाउनवर्ड दिखा सकती है, बट एक्चुअल में वैसा नहीं हुआ और मार्केट दोबारा उसी लेवल पे अटकी रही और एक हमें फॉल्स सिग्नल प्रोवाइड करवाने की कोशिश करी है। सो अब किस तरीके से ट्रेड करना, आई थिंक कि एक दो दिन के अंदर मार्केट एक अच्छी movement on a down side और ऑन अ अपसाइड दे सकती है, बट कल एक्सपायरी है तो मुझे लग रहा है कि कल के दिन हम लोगों को एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। किस तरफ ट्रेड करना है, क्या स्ट्रैटेजी रहने वाली है, क्या हो सकता है, सारी बातें करेंगे इस वीडियो के अंदर और बात करेंगे कल कौन से स्टॉक्स हैं जो बेटर परफॉर्म कर सकते हैं, चाहे मार्केट ऊपर जाए चाहे नीचे जाए। सो चलिए चलते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। अगर इस वीडियो के अंदर अच्छे लाइक्स आते हैं गाइस तो मैं और ऐसी वीडियोस रेगुलर बेसिस पे पोस्ट करते रहूंगा एंड आप लोगों को अपडेट करते रहूंगा हमारे फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के Telegram Channel पे। सो अगर आप लोग नए हैं, वीडियो आप लोगों को इन बिटवीन पसंद आती है तो प्लीज़ एक बार पॉज करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इससे हमें मोटिवेशन मिलेगी कि हम आप लोगों के लिए और नए कंटेंट्स लेकर आते रहें। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग अपने चार्ट सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक एक स्विंग ट्रेड है। आप लोग बहुत टाइम से वेट कर रहे थे कि एक स्विंग ट्रेड आप लोगों के सामने प्रेजेंट करा जाए। सो चलिए हम लोग हाजिर करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है H D F C A M C. H D F C A M C पे अभी एक ब्रेकआउट आया नहीं है, बट डेफिनेटली कल एक ब्रेकआउट आने की तैयारी हो रही है। यहाँ पर हम लोग डेफिनेटली बाय करके चल सकते हैं। सबसे पहली चीज़ अगर आप लोगों को देखना है, अब फ्रॉम 2000 के लेवल से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये 3400 तक गया है। एक अच्छी अपमूव देखने को मिली है। अच्छी अपमूव देखने के बाद वो कम से कम बहुत टाइम तक कंसोलिडेट करता रहा। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर हम लोग मान के चले तो 6 मंथ तक ये कंसोलिडेट कराए इस रेंज के अंदर एंड इवेंचुअली हम लोगों को इसका एक ब्रेकआउट देखने को आज के trading सेशन के अंदर देखने को मिला है। स्टॉक अच्छा है, H D F C A M C stock वैसे भी अच्छा है, कंपनी भी बेटर है। सो यहाँ पर हम लोग एक बाय के सेटअप्स डेफिनेटली लेकर चल सकते हैं। अब बात करते हैं टारगेट्स क्या होंगे। देखिए एक शार्प अप मूव, एक कंसोलिडेट, तो हम लोग क्लियरली से एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न कहेंगे। एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट आ रहा है तो इसके टारगेट्स अल्टीमेटली बहुत ज्यादा हायर हैं, but after a long consolidation, एक अच्छे कंसोलिडेशन के बाद टारगेट रीच करने में भी टाइम लगेगा। सो हमारे पास 3-4 महीने से होल्ड करना चाहते हैं तो आप लोग डेफिनेटली कर सकते हैं। But as a swing trader, जो मैं स्विंग ट्रेड्स करता हूँ, मेरे लिए मैक्स टू मैक्स 15 दिन, उससे ज़्यादा मैं कोई भी स्टॉक को होल्ड करना ज़्यादा प्रेफर नहीं करता हूँ। सो मैं एक मान के चल रहा हूँ 15 दिन से एक महीना ये स्टॉक अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। अब बात करते हैं कि इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं। सो देखिए जिस लेवल से एक रैली एक रेंज के अंदर आना स्टार्ट करा था वो उसके लिए पहले एक रेजिस्टेंस का भी एक्ट कर रहा है, अगर आप यहां पर देख पा रहे होंगे।
सो, मेरे जो टारगेट्स हैं अल्टीमेटली ये लेवल है जो कि थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ का है, जहां से एक ये करेक्शन के उस लेवल पे आया था स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है। दूसरी बात, अभी बात करें तो करंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है थ्री थाउजेंड फिफ्टीन रुपीज़ पे। थ्री थाउजेंड एक साइकोलॉजिकल लेवल है, वहां पर कम से कम तीन दिन ये कंसोलिडेट करा है और उसके बाद आज के trading सेशन के ऊपर जाके इसने ब्रेकआउट दिया है। डोंट वरी, मैं थोड़ा जूम करके दिखाऊंगा। मैंने ये स्ट्रक्चर इसलिए बना रखा है कि आप लोग अपने चार्ट्स पे एग्जैक्ट सेम स्ट्रक्चर को ड्रॉ करें कि आपको हेल्प हो सके। मेरे यहाँ पर ड्यूटी आप लोगों को स्टॉक्स प्रोवाइड करवाने के साथ समझाने की भी है, एंड अगर आप लोग ये चार्ट्स पे ड्रॉ करेंगे तो आप लोग इसे मॉनिटर भी कर सकते हैं। आप लोगों को बार बार मेरी वीडियो को चेक करने की ज़रूरत नहीं है, आप यही सेम स्ट्रक्चर ड्रॉ करिए, उसके बाद आप लोग इसे वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिए। चलिए, अगर ज़्यादा बातें हो गई हैं तो अब थोड़ा सा जूम करके देखते हैं, ठीक है। ये देखेंगे एक चैनल के अंदर ही काम कर रहा था, इवेंचुअली इसने चैनल का एक ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद आप ये स्ट्रॉन्ग कैंडल देख रहे हैं, एग्जैक्ट स्ट्रॉन्ग कैंडल का जो टॉप था, जो हाई था वो थ्री थाउजेंड था। ये जो दो कैंडल कंसोलिडेट करी है वो एग्जैक्ट थ्री थाउजेंड के आसपास थी, एंड इवेंचुअली ये वाली कैंडल ने रीटेस्ट करके एक अपमूव दिया जो एक रेजिस्टेंस वाली ट्रेंड लाइन चलती आ रही है, ठीक है। तो यहां पर हमें पता चल रहा है तीन दिन के कंसोलिडेशन जो कि एक साइकोलॉजिकल थ्री थाउजेंड का लेवल है, वहां कंसोलिडेट करा, अब ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। दूसरी बात, हम लोग इस लेवल पे भी बाय सलाह दे सकते थे, मैं अपने मेंबर्स को या सब लोगों को यहाँ पर बाय करने की सलाह दे देता, बट यहाँ पर मैंने प्रीवियसली भी देखा है कि एक शार्प अपमूव आई है, इधर भी एक शार्प अपमूव आई है, बट इवेंचुअली वहां पर एक दोबारा नीचे डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है। तो ब्रेकआउट पे ही हम लोग बाय कर सकते थे, बट हम लोगों ने बाय क्यों नहीं करा, बिकॉज यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट के बाद एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है। सो हमें बाय कब करना है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए थर्टी फोर हंड्रेड या थर्टी थ्री हंड्रेड हम कुछ भी लेवल मान के चले, जो हमारे टारगेट्स हैं वो अभी करंट लेवल से थोड़े दूर हैं। ये नहीं है कि एक एक मिनट के अंदर या अगर हम लोग थोड़े से पॉइंट्स भी मिस कर दे तो हम लोगों को लॉसेस बुक करने को मिल सकते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो हम लोगों को एक सेफ साइड लेकर काम करना होगा। अब बात करते हैं थ्री थाउजेंड फोर्टीन का लेवल है। अगर आप लोग एक स्विंग ट्रेडर हो, मैं सलाह दूंगा थ्री थाउजेंड ट्वेंटी के ऊपर बाय करें। उसके अलावा अगर मैं वन आवर का टाइम फ्रेम आप लोगों को लेकर चलता हूँ, सो वन आवर के टाइम फ्रेम पे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, देख रहे हैं वन आवर एक शार्प अपमूव, कंसोलिडेशन, अब उसके ऊपर दोबारा जाना स्टार्ट कर रहा है। सो आपको क्या करना है, जब ये थ्री थाउजेंड, देखिए अभी वन आवर का टाइम फ्रेम है तो यहाँ पर आप लोगों को प्राइस थोड़ा डिफरेंट लग रहा होगा ना daily charts, but daily charts के प्राइस करेक्ट है, थ्री थाउजेंड फोर्टीन रुपीज़ का ही लेवल है। बट हमें ये चीज़ पता लग रही है कि अगर थ्री थाउजेंड ट्वेंटी टू के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल भी क्लोज करती है तो हम लोग एक बाय सेटअप अच्छा सा लेकर चल सकते हैं। सो फिफ्टीन मिनट्स की candle above three thousand twenty two is a very good opportunity to buy H D F C A M C for a swing trading. Let's discuss about the percentage we can earn, ठीक है। सो परसेंटेज की बात कर लेते हैं।
Okay, so let's talk about percentage. यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हैं this is the where we have to buy almost 10% above के हम लोग टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पर दो टाइप के सिनेरियो आप लोगों के सामने बन सकते हैं। फर्स्ट, आप लोग एक एस्टिमेट परसेंटेज सोच के चल सकते हैं कि मुझे स्टॉक के अंदर कितना परसेंट चाहिए, उतना परसेंट आपको मिल जाए, you can book your profits, जो कि 4%, 5%, 6% जो भी आप लोगों का हो। अगर आप सोच रहे हो मुझे पूरा परसेंट चाहिए तो आप लोगों को पेशेंसली वेट करना पड़ेगा। ये शार्प अपमूव एक या दो हफ्ते के अंदर नहीं आ जाएगी, ठीक है, ऊपर जाएगा फिर एक बार डाउनवर्ड भी आएगा फिर ऊपर जाएगा। तो अगर आप लोग पेशेंसली होल्ड कर सकते हैं then this stock is for you. Otherwise आप क्या कर सकते हैं, अगर आप 100 क्वांटिटी बाय कर रहे हैं, अगर आपको 50 रुपये ऊपर मिलता है 25 क्वांटिटी एग्जिट करी, 100 रुपये ऊपर जाता है 25 क्वांटिटी और एग्जिट करी, तो अपने प्रॉफिट्स को अपनी क्वांटिटीज को बुक करते रहो कि इन दी एंड अगर वो एक शार्प फॉल करता भी है, अगर हमारे टारगेट्स तक रीच भी नहीं करता, आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके कुछ प्रॉफिट्स अर्न कर पाओगे, ठीक है। सो आई होप मैंने आप लोगों को यहाँ पर डिटेल्ड एनालिसिस प्रोवाइड करवा दी होगी। Let's move to our next stock. हमारा दूसरा स्टॉक है वोल्टास। वोल्टास भी आप लोगों को बाय करने की सलाह दे रही है क्योंकि यहाँ पर एक क्लियर ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिला है। यस गाइस, इस पे एक अच्छा ब्रेकआउट आया after a long consolidation, a very long consolidation, एक पैटर्न ड्रॉ हुआ है प्लस एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे एक ब्लैक कलर की आप लोगों को ट्रेंड लाइन फ्रॉम बॉटम दिख रही होगी, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मई 2020, एक साल पुरानी ये ट्रेंड लाइन है जो हम लोगों ने ड्रॉ करी है। आफ्टर ड्रॉइंग दिस आप लोगों को पता चल रहा है कि यहाँ पर एक बहुत बढ़िया सपोर्ट लिया। आफ्टर that हम लोगों ने एक रेजिस्टेंस लाइन को ड्रॉ करी जिसका एक क्लियर ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। देखने को मिलने के बाद आप लोगों को पता है कि ब्रेकआउट जब भी कोई भी ट्रायंगल पैटर्न या किसी भी पैटर्न का ब्रेकआउट आता है, हम लोग उसका सबसे पास वाला रेजिस्टेंस के ऊपर ही जाने के बाद बाय करते हैं। जैसा हम भी हम लोगों ने H D F C A M C पे स्टडी करा। यहाँ पर भी आप लोगों ने देखा मैंने एक जोन क्रिएट करा हुआ है, मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये देख रहे हैं, ये एक जोन क्रिएट करा हुआ है जिसका एक ब्रेकआउट आ चुका है। अब दूसरी चीज, कौन सा पैटर्न डेवलप हुआ है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो पैटर्न डेवलप हुआ है that is what we called a bearish, sorry, a inverse head and shoulder pattern. This is what we called an inverse head and shoulder pattern. और एक अच्छा ब्रेकआउट यहां पर हम लोगों ने देखा है इसका, ये देख पा रहे हैं एक क्लियर ब्रेकआउट, एक अच्छा ब्रेकआउट हम लोगों ने इस पर्टिकुलर स्टॉक का देखा है। सी, एक ट्रायंगल पैटर्न, ठीक है, एक ट्रायंगल पैटर्न का एक ब्रेकआउट प्लस एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का ब्रेकआउट प्लस एक लॉन्ग कंसोलिडेशन जो कि ब्रेकआउट के बाद जो बिल्कुल पास वाला रेजिस्टेंस था उसका भी ब्रेकआउट। तीन चीजों का एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है आफ्टर अ लॉन्ग कंसोलिडेशन। मैं कंसोलिडेशन आपको दिखाना चाहूंगा। सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो कंसोलिडेशन स्टार्ट हुआ है वो मार्च से हुआ है, ठीक है। सो मार्च, अप्रैल, मई एंड ये जून स्टार्ट हो गया, तो ऑलमोस्ट तीन महीने का कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट है। आई थिंक ये स्टॉक बहुत अच्छे लेवल्स दिखा सकता है, कल के कल ये अच्छी मूवमेंट दिखा सकता है। एक स्टॉक अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखेगा। मेरा जो अल्टीमेट टारगेट है वो है 1060 के आसपास तक का। करंट प्राइस है three one zero three four, one three one zero three four है, वन जीरो सिक्स जीरो का मेरा मिनिमम टारगेट है जो मुझे लगता है बहुत इजीली अचीव हो जाएगा। उसके बाद और टारगेट्स आप ऊपर लेकर चलना चाहते हैं, स्टॉप लॉस को ट्रेल करके आप लोग इस पे बाय पोजीशन होल्ड करके रख सकते हैं। ये है Voltas. Let's move to our next stock.
So our next stock is Vedanta. Vedanta आप लोगों को मैंने बाय करने की सलाह अपने प्रीवियस वीडियो पे भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाई थी। यहाँ पर आप लोगों को पता है कि एक पेनेंट पैटर्न, एक बुलिश पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट आया था। करंट प्राइस है टू सेवेंटी सिक्स रुपीज़। आप लोगों को मैंने सजेस्ट करा था कि हमने और हमारे मेंबर्स ने टू सिक्सटी एट रुपीज़ पे ऑलरेडी एक बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर रखी है। अब अगर आप देखेंगे कि तो मैंने आप लोगों को किस लेवल पे बताया था वो बताते हैं, और उसके बाद मैं अब क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। सो थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं। स्टॉक का नाम है वेदांता, भूलेगा मत। ये देखिए एक शार्प ब्रेकआउट आया था एक ट्रायंगल पैटर्न का, एक ट्रायंगल पैटर्न का एक शार्प ब्रेकआउट, उसके बाद एक कंसोलिडेशन। यहाँ पर मार्केट क्लोज कर गई थी। अगले दिन जब मार्केट ओपन हुई थी आप लोगों ने देखा है gap up, gap up open होने के बाद यही हाई था, उसके बाद कंटिन्यूसली यहाँ से स्टॉक नीचे गिरा। नीचे गिरने के बाद इस लेवल के अंदर आया, मतलब इस रेंज के अंदर आया। सो माना यह जाता है कि अगर एक कोई भी पैटर्न का ब्रेकआउट होता है उसके बाद अगले दिन वो कैंडल, ब्रेकआउट कैंडल की अगली कैंडल जो होती है वो अगर उस पैटर्न के अंदर दोबारा चली जाती है, सो ये हम लोग एक हैवी सेलिंग एक्सपेक्ट करते हैं। सेम ऐसा यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिला, तो आज हम लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट करने वाले थे। आज हम लोगों ने देखा कि एक गैप अप ओपनिंग हम लोगों को देखने को मिली और इस पैटर्न के ऊपर दोबारा चला जाना स्टार्ट कर गया। सो यहाँ पर हम लोगों को एक कंफर्मेशन मिल गई है कि यहाँ पर सेलर्स तो हैं, अच्छे खासे सेलर्स हैं, बट उससे ज़्यादा बायर्स के पास हैवी कंट्रोल है इस पर्टिकुलर स्टॉक पे। अब यहाँ पर मैंने देखी एक ग्रीन कलर की लाइन आप लोगों के सामने प्रेजेंट करी हुई है। मैंने बोला था इसी के ऊपर बाय करना है, इसकी क्लोजिंग के ऊपर बाय करना है। इस लेवल पे क्लोजिंग नहीं आई थी प्रीवियस सेशन पे, बट आज के सेशन पे यहाँ पर एक क्लोजिंग देखने को मिली है। करंट प्राइस इसका 275 या 276 के आसपास है। आप लोग डेफिनेटली करंट प्राइस पे भी बाय बना के चल सकते हैं। अगर एक रुपए की डिप आती है तो भी बाय बना के चल सकते हैं। मेरे जो अल्टीमेटली टारगेट्स हैं 280 या 282 रुपीस या 284, मतलब मिनिमम टारगेट मेरा 280 रुपीस का है। वाई? बिकॉज अगर आप देखेंगे तो ये प्रीवियस स्विंग हाई है, ठीक है, मतलब पहले ये हाई था, अब इसके पहले वाले जो इसका पिछला हाई है वो हमारा टारगेट्स होना चाहिए बहुत ईजिली। तो इसका पिछला हाई ये है टॉप, सो मेरे टारगेट्स ये हैं। अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो मैं नेक्स्ट टारगेट मान के चलूंगा ये लेवल को, जो कि 287, 285 रुपीज़ के आसपास का होगा, ठीक है। सो आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। 276, 275 के आसपास बाय करिए। 280 रुपीज़ का फर्स्ट टारगेट, 287 रुपीज़ का सेकंड टारगेट। अब मैं ये नहीं कह रहा कल इंट्राडे के अंदर 287 देखने को मिल सकता है, बट आई थिंक कि 280 रुपीज़ का लेवल देखने को मिल सकता है। सो इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रखिएगा। Let's move to our next stock. Our next stock is JK tyres. JK tyres भी आप लोगों को प्रेजेंट करा गया था, हमने आप लोगों को बताया था कि इस पे भी आप लोग एक बाय करके चल सकते हैं because we are still holding. हमारे पास भी है, एग्जैक्ट करंट लेवल्स पे ही हम लोगों ने बाय करा हुआ है।
एंड अभी एग्जैक्ट उसी लेवल्स पे ये ट्रेड कर रहा है। So let me show you कि यहाँ पर क्या ऐसा बना है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप ये ग्रीन कलर की लाइन शो आप लोगों को हो रही होगी। ये ग्रीन कलर की लाइन एक रेजिस्टेंस का एक्ट कर रही है। अगर आप लोग देखेंगे मल्टीपल ब्रेकडाउन हुआ था फेब में, ऑलमोस्ट फेब में एक ब्रेकडाउन हुआ था इस पर्टिकुलर लाइन का। 131 के नीचे ये स्टॉक आया था जेके टायर्स 9 फेब को। उसके बाद उसके ऊपर जाने में, उसके ऊपर क्लोजिंग देने में ये कभी कामयाब नहीं हुआ। ऑलमोस्ट चार महीने से हम लोग देख रहे हैं कि इसके ऊपर ये गया ही नहीं है, ठीक है, चार पांच महीने हो चुके हैं। इवेंचुअली आज के trading सेशन के अंदर इसने इसके ऊपर एक क्लोजिंग करी है विद अ गैप अप। आज मार्केट गैप अप ओपन हुई, स्टॉक गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद हम लोगों ने एक अपसाइड देखी है और ये ऊपर जाके क्लोज करा है, which is a very good sign. Five months के कंसोलिडेशन के बाद इसने एक ब्रेकआउट दिया है। अगर आप देखेंगे इस पर भी एक पैटर्न है, ये देख रहे हैं, ये एक लेफ्ट शोल्डर है, ये एक हेड है और ये एक राइट शोल्डर है। सो यहाँ पर भी एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है जिसका ब्रेकआउट आ चुका है। सो यहाँ पर हम लोग डेफिनेटली बाय करके चल सकते हैं। करंट प्राइस है one thirty one rupees, one thirty six rupees का मेरा फर्स्ट टारगेट है एंड वन फोर्टी सिक्स रुपीज़ का मेरा सेकंड टारगेट है। ये मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस पे भी आप लोगों को एक्सप्लेन करा था। You can still hold this. ये एक हफ्ते का टारगेट, ये एक हफ्ते का आप एक स्विंग ट्रेड मान के चल सकते हैं, जो कि मुझे लगता है वन फोर्टी सिक्स रुपीज़ तक आप लोगों को लेकर जा सकता है। Hold this particular stock, I think ये बढ़िया रिटर्न्स दे सकता है। अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ, जो कि हमारा लास्ट स्टॉक है। Our next stock and last stock is ONGC. ONGC पे आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। यहाँ पर जो मैंने चार्ट ओपन करा हुआ है, टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है, वो है वीकली। वीकली सेटअप आप लोगों को मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ। अगर आप देखेंगे मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 2018 से, 2018 की स्टार्टिंग से मैंने ये ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा हुआ है। ऑलमोस्ट थ्री इयर्स की ये ट्रेंड लाइन है, three hundred, three hundred five hours की ईयर्स की एक ट्रेंड लाइन है एंड इवेंचुअली इसका ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। अगर आप देखेंगे क्या हुआ यहाँ पे, थोड़ा सा मैं जूम करके दिखाता हूँ। स्टॉक का नाम है ONGC। आप देखेंगे एग्जैक्ट ट्रेंड लाइन तक रीच करा, रीच करने के बाद एक फॉल आया, फॉल करने के बाद क्या करता है, ये अपने प्रीवियस लो को ब्रेक करना चाहिए था, बट इवेंचुअली ऐसा नहीं हुआ। अगर आप देखेंगे ये continuously higher highs and higher lows को फॉर्म कर रहा है, ठीक है, कंटिन्यूसली कर रहा है। अगर मैं आप लोगों को और ईजी वे में दिखाता हूँ, देखिए पहले ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, फिर नीचे आया, प्रीवियस लो को ब्रेक करा, नहीं करा ना तो लो शिफ्ट हुआ ऊपर की तरफ, एक पॉजिटिव साइन है, और जो प्रीवियस हाई था वो भी ऊपर की तरफ शिफ्ट हुआ, वो भी पॉजिटिव साइन है। तो अगर ये पैटर्न चलते हुए आ रहा है तो हम मानेंगे कि ये पैटर्न कंटिन्यू कर सकता है, येस और नो, डेफिनेटली कर सकता है। कोई भी लेमैन पर्सन बोलेगा कि ये पैटर्न ऊपर की तरफ दोबारा जाएगा। तो अगर ये इसने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा तो अब क्या होगा, अब ये अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करेगा, तो यानी कि स्टॉक यहां से प्रीवियस हाई को ब्रेक करके ऊपर जा सकता है। सो, अभी प्रीवियस हाई के नीचे है और एक ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है। I think it's a very good opportunity to buy this particular stock ONGC। अगर इसका एक ब्रेकआउट आता है, यहां पर एक ये स्विंग ट्रेड, एक लॉन्ग टर्म ट्रेड भी बन सकता है। इस पर्टिकुलर स्टॉक अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रखेगा। अब मैं बात करता हूं डेली चार्ट्स पे क्या पैटर्न बना है, कैसे ट्रेड करना है। Let's move to daily time frame.
डेली टाइम फ्रेम पे अगर हम आते हैं और थोड़ा सा चार्ट्स को ठीक कर लेते हैं, सो आप देखेंगे यहाँ पर एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना है। एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना है, तो यहाँ पर मैं एक trading करने की सलाह आप लोगों को देना चाहूँगा। ठीक है, देखेंगे this is the cup and this particular thing is the handle. ये कप एंड हैंडल पैटर्न है, इसका ब्रेकआउट जैसे ही आएगा एक अच्छी मूवमेंट ये दे सकता है। अब बात करते हैं कि करंट प्राइस क्या है। करंट प्राइस है इसका ऑलमोस्ट 118 रुपीस का। बाय कब करना है? बाय हमें करना है 119 के ऊपर। 119.5 एक सिंपल लेवल लेकर चल लेते हैं। आपको क्या करना है, स्टॉक का नाम है ONGC, बाय करना है 119.50 के ऊपर। टारगेट्स अभी बात नहीं करते हैं क्योंकि टारगेट्स फिर अलग लेवल्स पे पहुंच जाएंगे। अगर इसका कल एक ब्रेकआउट आता है तो इस पे दोबारा एक वीडियो अपलोड करूंगा कल के trading सेशन पे, डोंट वरी। बट अभी के लिए आप लोग इसे होल्ड करके रखिएगा अगर 119.5 के ऊपर जाता है। अगर नहीं जाता, 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग इंपॉर्टेंट होगी, ये बात जरूर याद में रखिएगा। ठीक है, हम अभी एस्टिमेट लगा के चल लेते हैं कि 130, 140 तक के तो मिनिमम टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बट ये और ऊपर लेवल्स दिखा सकता है। So let's watch this particular stocks. I hope आप लोगों को हमारे स्टॉक के सिलेक्शंस पसंद आए होंगे, प्रेजेंटेशन पसंद आई होगी। So please pause this video अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है। So subscribe to our channel, let's aim for 1 lakh subscriber within this month. Video पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक करके कमेंट सेक्शन पे हमें जरूर बताएगा आप लोगों को हमारा कंटेंट कैसा लग रहा है। ठीक है guys, let's move to Nifty bank Nifty setup. और मैं आप लोगों को बताता हूँ कि मैंने क्यों ट्रेड नहीं दिए थे आप लोगों को और मैंने खुद पर्सनली निफ्टी बैंक निफ्टी पे ट्रेड्स क्यों नहीं लिए थे। Let's move to Nifty and bank Nifty setups. So guys, हम लोग निफ्टी के चार्ट सेटअप पे आ चुके हैं। अब यहाँ पर जितने भी मैंने ट्रेंड लाइंस और सारे स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करे हुए हैं वहाँ पर आप लोगों को समझने में थोड़ी सी डिफिकल्टी आएगी, बट डोंट वरी, थोड़ा सा टाइम लेके मैं बता देता हूँ क्यों हम लोगों ने ट्रेड्स नहीं लिए थे, क्यों हम लोगों को फॉल्स सिग्नल देखने को मिल रहे थे। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले आप लोगों को पता है ये एक एक लाइन पे जो मैं ट्रेंड लाइंस पे नोटिस करूंगा सिर्फ उसी पे फोकस करना। ये पर्पल कलर की लाइन देख रहे हैं प्लस एक ग्रीन कलर की लाइन नीचे देख रहे हैं। ये एक राइजिंग चैनल था, ये मैंने आप लोगों को अपनी प्रीवियस वीडियो पे भी बताया था। इसके बाद मैंने बताया था, यहाँ पर देखते रहिएगा एक एक चीज। इसके बाद इसने ब्रेकआउट दिया, मतलब एक राइजिंग चैनल का निफ्टी ने ब्रेकआउट दिया, which is a very positive sign. Breakout देने के बाद रिटेस्ट करा, कंसोलिडेट करा एंड फिर एक ब्रेकआउट दिया। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। इसके बाद अगर आप देखेंगे ये वाली कैंडल जो बनी है, ये वाली कैंडल, इस वाली कैंडल बनने पे मतलब मार्केट क्लोज कर गई थी, यहाँ पे मार्केट ने क्लोजिंग दे दी थी ऑलमोस्ट थर्टी फर्स्ट मई को। उसके बाद मैंने वीडियो अपलोड करी आप लोगों के साथ, मैंने बोला कि ये ग्रीन कलर की लाइन देख रहे हैं, मैं इसे थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ, ये ग्रीन कलर की लाइन देख रहे हैं, इसके ऊपर जब जाएगा तो हमारे लिए एक बाय सेटअप होगा। ठीक है, हुआ क्या, आप देखिए हर एक कैंडल को ऑब्जर्व करना। हुआ क्या, ये कैंडल इस लेवल पे ओपन हुई, इस लेवल पे ओपन होने के बाद स्टार्टिंग से ही नीचे जाना स्टार्ट करी, नीचे जाना स्टार्ट करी, नीचे जाने के बाद अगर आप देखेंगे इसके नीचे क्लोजिंग नहीं दी है, दोबारा ऊपर चले गए। It's a very positive sign और क्लोजिंग प्राइस के ऊपर क्लोज जाके करी है, मतलब एक बुलिश कैंडल इसने ड्रॉ करी है।
इसके अलावा अब हम लोगों को बस पेशेंसली वेट करना था क्या जो अगली पंद्रह मिनट की कैंडल होगी क्या वो सस्टेन कर सकती है इस पर्टिकुलर एक स्ट्रॉन्ग अपमूव कैंडल के साथ। यस, इसके बाद एक स्ट्रॉन्ग कैंडल एक और बनी जिसने अपने प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस के ऊपर जाके क्लोज करा and I think it's a very good sign क्योंकि इसने अपने प्रीवियस हाई के ऊपर जाके भी क्लोज करा है। अब यहाँ पर एक बाय सेटअप बनता है, यहाँ पर अब हम लोगों को बाय करने के बारे में सोचना चाहिए। अब क्या हुआ, इसके अलावा यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस भी हिट हुआ था क्योंकि मैं यहाँ पर ट्रेड खुद करा था, मैंने अपने किसी भी मेंबर्स या किसी को भी प्रोवाइड नहीं करवाया था। यहाँ पर देखिएगा बहुत तेजी से एक पंद्रह मिनट के अंदर शार्प सेलिंग आई, यहाँ पर जो भी प्रीमियम थे वो बहुत तेजी से डिक हुए, यहाँ पर मेरा लॉस हुआ, इन बिटवीन मैं निकल गया था, ठीक है। बट इवेंचुअली वो नीचे गया, नीचे गया, पूरा नीचे गया एंड इवेंचुअली यहाँ पर मुझे पता चला कि अब एक सेलिंग प्रेशर आने के इंडिकेशंस मुझे देखने को मिल रहे हैं। ये एक फॉल्स ब्रेकआउट था, एक फॉल्स एक्सपेक्टेशन थी जो हम लोगों को लगाने को मिल रही थी यहाँ पर, इसलिए मैंने कोई ट्रेड सजेशन नहीं दिया। इसके अलावा अब आगे बात करते हैं, जब ये नीचे आया तो नीचे आने के बाद ये प्रीवियस लो है, प्रीवियस स्विंग लो, तो मेरा अल्टीमेटली टारगेट था ये, तो यहाँ पर आया, मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया, मेरा टारगेट था बट मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया। इसके बाद ऊपर गया, एग्जैक्ट जो लेवल बताया था वो रेजिस्टेंस लिया, दोबारा नीचे आया। नीचे आने के बाद अब आपको एक चीज देखनी है, नीचे आने के बाद आप देखेंगे ये वाली कैंडल पे क्लोजिंग देखने को मिली, यहां पर क्लोजिंग देखने को मिल गई। अब आपने देखा कि आज एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, गैप डाउन ओपनिंग हुई, इसने अपने क्या करा, गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद देखेगा ये पूरा चैनल देख रहे हैं, ये जो ग्रीन कलर की लाइन मैंने चैनल का बनाई थी, इस गैप इसके नीचे ये गया, पंद्रह मिनट की क्लोजिंग करी ऊपर। अब देखिए पंद्रह मिनट की क्लोजिंग करने के बाद यहां पर इसने रिटेस्ट करा और ये नीचे जाना स्टार्ट करा। अब आप एक बात मुझे बताइए, जब इसने एक फॉल्स ब्रेकआउट दिया, फॉल्स ब्रेकआउट देने के बाद मैंने आपको एक चीज बताई थी ना कि अगर कोई पैटर्न का एक ब्रेकआउट देता है उसके अगले दिन ही वो नीचे आ जाता है, उस पैटर्न के अंदर कैंडल बना देता है, तो यानी कि वो एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया, ठीक है, मतलब वो अच्छा खासा नीचे जाएगा। यहां पर भी सेम सिनेरियो हुआ, उसने ब्रेकडाउन दे दिया नीचे वाले सेक्शन को भी, तो यहां पर एक हेवी सेलिंग प्रेशर आना चाहिए था, आज के trading सेशन के अंदर एक हेवी सेलिंग प्रेशर आना चाहिए था। हुआ क्या, मेरे जो टारगेट्स होने चाहिए थे वो मेरे टारगेट्स होने चाहिए थे अल्टीमेटली ये टारगेट, और आज के आज इसे आना चाहिए था या तो फिर इसके नीचे रुकना चाहिए था। हुआ क्या, ये कंसोलिडेशन करा, वेरी गुड कंसोलिडेशन, एक शार्प अपमूव आई, इसने अपने सारे के सारे लॉसेस को कट करा और एक शार्प अपमूव के साथ ऊपर गया, ठीक है। अभी क्या हो रहा है, लगातार तीन से चार दिन के अंदर, लगातार तीन चार दिन से मैं देख रहा हूं पर्सनली, और मैंने आप लोगों को भेजा भी है लाइव सेशंस पे क्या क्या चल रहा है। इंडिया विक्स कुछ मिनटों में दस परसेंट ऊपर, कुछ मिनटों में नेगेटिव पे आ जाती है। सो यानी कि इतनी ज़्यादा जो ये वॉलेटिलिटी चल रही है, यहाँ पर ना ऑप्शन ट्रेडर्स बायर्स पैसा कमा पा रहे हैं और ना सेलर्स कमा पा रहे हैं। उन लोगों को बहुत जल्दी अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ वाइंडिंग करनी पड़ रही है। सो वहाँ पर एक छोटा सा ये जो वॉलेटिलिटी है ना, यहाँ पर हम लोगों को इट्स अ बिट कॉशियस, हम लोगों को बहुत आराम से ट्रेड करना है। अब बात करते हैं ट्रेड कैसे करें। देखिए मार्केट स्टिल बुलिश, मार्केट अभी भी बुलिश है, बट आपने एक चीज़ देखनी है, ये देख रहे हैं ये लेवल जो है पंद्रह हज़ार छः सौ छः रुपए का। जब तक इसके ऊपर एक क्लोजिंग नहीं मिलती है तब तक मेरे लिए कोई भी ट्रेड नहीं है। जब तक इसके ऊपर एक क्लोजिंग नहीं मिलेगी मैं ट्रेड नहीं करूंगा। मेरे टारगेट्स पचास साठ रुपये ऊपर होंगे, बट मेरे अल्टीमेटली टारगेट ऊपर ही है। मेरे लिए कोई बियरिश साइन नहीं है, मुझे हर डिप में बाय करना है। बट यहाँ पर अगर आप लोग ट्रेड करते हैं इन दो दिन के अंदर तो आप लोग लॉसेस बुक कर सकते थे। इसी वजह से मैंने आप लोगों को कोई भी ट्रेड सेटअप प्रोवाइड नहीं करवाया, क्योंकि मेरे को खुद इंडिकेशन नहीं था मार्केट ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी। मेरे लिए मार्केट अभी भी बुलिश है because after a long consolidation on a downwards, आप लोग देख पा रहे होंगे एक शार्प अप मूव आई और बुलिश ने सारे के सारे सेलर्स के लॉसेस को, प्रॉफिट्स को लॉसेस में कन्वर्ट कर दिया। सो ये चीज़ याद रखनी है। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। यहाँ पर मेरे लिए कोई सेल साइड नहीं है। अगर कल नीचे गैप डाउन खुलता है तो सेल करेंगे थोड़ा सा, बट अगर ऊपर या इसी लेवल पर खुलता है तो मेरे लिए बाय के मौके होंगे। Let's move to Nifty, bank Nifty. So जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये बैंक निफ्टी का चार्ट सेटअप मैंने ओपन कर दिया। यहाँ पर आप लोगों को सिमिलर टाइप ऑफ सिचुएशन देखने को मिलेगी जो निफ्टी के अंदर देखने को मिल रही थी, बट यहाँ पर हम लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आप लोगों को ईजिली अंडरस्टैंड हो जाएगा। अब देखिएगा, ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न एक अपराइजिंग चैनल के अंदर काम कर रहा था। हमने बोला था इसके ब्रेकआउट पे हमें बाय करना है और इसके ब्रेकडाउन पे हमें सेल करना है। हुआ क्या, अगर आप देखेंगे, ये देखिएगा, अब जब मार्केट ओपन हुई, मार्केट ओपन हुई इस लेवल पे, नीचे गई, ऊपर गई, एक सिंपल एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिली, यानी कि ये इंडिकेशन दे रही थी कि market is very bullish. Market bullish है बिकॉज इसने एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का अप साइड में क्लोजिंग दी है। उसके बाद एक शार्प डाउनफॉल आई और विद इन आवर हम लोगों ने देखा कि डाउन साइड पे एक ब्रेकडाउन देखने को मिला। जब डाउन साइड पे एक ब्रेकडाउन देखने को मिला, हम लोगों को पता चल गया था कि इस लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। ऊपर गया, इस लेवल पे देख रहे हैं एक रेजिस्टेंस मिला, दोबारा नीचे आया, अब इसने ब्रेकडाउन दिया। Same goes with Nifty. Nifty पे भी एग्जैक्ट ऐसा हुआ था कि एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, एक शार्प फॉल। अब आप देखिएगा, ये देखिए, ये जो एक शार्प फॉल आप लोगों को ये पंद्रह मिनट की कैंडल देखने को मिल रही है, इसके नीचे कोई क्लोजिंग देखने को नहीं मिली। ये देख रहे हैं, इसके नीचे कोई भी क्लोजिंग आप लोगों को देखने को नहीं मिल रही होगी। यहाँ कंसोलिडेशन करा, उसके बाद एक इवेंचुअली ब्रेकआउट दिया है। अब आप लोगों को यहाँ पर पता चल रहा होगा कि ये जो है यहाँ पर आप लोगों के बाय साइड में, सेल साइड में, दोनों में लॉसेस होने के चांसेस हैवी थे अगर आप लोग ज़्यादा टाइम वेट करते। ठीक है, स्टॉक करके आ रहा है यहाँ पर, मैं अभी यहाँ पर इंडिया विक्स दस परसेंट ऊपर नीचे हो रही है, तो वहाँ पर अभी वॉलेटिलिटी हैवी है, तो कोई ट्रेड नहीं लेना। आई थिंक ये जो कल एक्सपायरी होने वाली है, ये ज़्यादा वॉलेटिलिटी एक्सपायरी होने वाली है, तो कल बहुत मुश्किल से और बहुत सोच समझ के आप लोगों को ट्रेड्स लेने होंगे। अब बात करते हैं कि इस पे करना क्या है। तो करंट लेवल्स की बात करें तो अभी भी मार्केट बुलिश है। 35,400 के आसपास की इसकी क्लोजिंग है। Thirty four thousand, thirty five thousand five hundred के ऊपर एक बाय कर सकते हैं। दो सौ रुपये ऊपर साइड में टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। बट अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है, गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद अगर ये 35,300 के नीचे या 280 के नीचे क्लोज होता है पंद्रह मिनट की कैंडल, तो आप लोगों को वहां पर सेल साइड पे ट्रेड ले सकते हैं।
हमारा टारगेट होगा यही जो पर्टिकुलर लेवल था 35,100 रुपीज़ का, ठीक है। सो आई होप मैंने आप लोगों को निफ्टी बैंक निफ्टी के दोनों के ग्लिम्स दे दिए होंगे, पर्टिकुलर पांच स्टॉक्स भी प्रोवाइड करवा दिए होंगे। सो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। प्लस हमें इस पर्टिकुलर लेवल पे प्रोवाइड करवाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली कर सकते हैं। Thank you so much guys for listening to me, listening this whole video. I hope आप लोगों को कुछ समझ में आया होगा। ये psychology behind every trade, everything आप लोगों को समझ में आ रही होगी through our YouTube channel. So please share this particular channel to all your friends and relatives जो भी इंटरेस्टेड है स्टॉक मार्केट पे सीखने के लिए। Thank you so much guys for listening to me. Bye bye.